स्वागत है आप सबका हमारी YouTube channel BR_Cinepics में और Delhi Mumbai Expressway के वीडियोज़ की श्रृंखला में हम हाजिर हैं आपके लिए एक नए वीडियो लेकर के। तो आज हम आपको एक लोकेशन पर लेकर चल रहे हैं। इस लोकेशन का नाम है Khatik Ka Tibara, तहसील भसवा, जिला दौसा, राज्य Rajasthan. इसके अलावा हम आपको बताएंगे कि अब तक Delhi Mumbai Expressway का कितना काम हो चुका है। तो हम आप पहुँचे हैं Khatik Ka Tibara पर, तहसील भसवा, जिला दौसा, राज्य Rajasthan. और हम आपको बता दें यहाँ पर जो ओवर ब्रिज है उसके लिए पुल बन करके तैयार हो चुके हैं और अब इसको दोनों ओर से कनेक्ट करने का जो काम है वो यहाँ पर किया जाना बाकी है। एक तरफ से जो मिट्टी भराव का कार्य है वो कंप्लीट हो गया है, हालांकि दूसरी ओर जो ब्लॉक्स की दीवार है उसमें लगभग दो तीन फीट का जो मिट्टी भराव का काम है वो अभी यहाँ पर और बाकी है। तो ये देख सकते हैं आप, एक ओर से यहाँ पर मिट्टी भराव का जो कार्य है वो पूरी तरह तैयार है और यहाँ से मिट्टी भराव करने वाली जो कंपनी है उसने अपना काम कंप्लीट कर दिया है। तो ये देख सकते हैं आप किस प्रकार से यहाँ पर मिट्टी का भराव किया गया है। अभी यहाँ पर गिट्टियाँ डालने का काम शुरू होने वाला है। इसके बाद यहाँ पर डामरीकरण होगा। हालांकि जो पुल बनाए गए हैं उनके पास थोड़ा सा कंक्रीट का वर्क भी होना बाकी है, लेकिन बारिश की वजह से ये वर्क अभी हो नहीं सका है। हालांकि बारिश के बाद धीरे-धीरे कार्य प्रगति कर रहा है और अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मिट्टी भराव का कार्य है वो कंप्लीट हो चुका है और दूसरी तरफ भी जो ब्लॉक्स की दीवार है वहाँ पर भी मिट्टी भराव का कार्य चल रहा है। तो ये देख सकते हैं किस प्रकार से यहाँ पर पुल है उनका निर्माण किया गया है। जैसे इनको कनेक्ट कर दिया जाएगा यहाँ पर डामरीकरण होगा और आवागमन में सुविधा प्राप्त होगी, क्योंकि कंपनी के काफ़ी वाहन आते जाते रहते हैं, मटेरियल लेकर जाते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि यहाँ पर डामर की तीन लेयर डाली जा चुकी है और लगभग पचास साठ मीटर का हिस्सा शेष है जिसमें अभी डामरीकरण होना बाकी है। इस पुल के दोनों ओर बाद बाकी जो डामरीकरण का कार्य है वो पूरी तरह कंप्लीट हो चुका है। अभी आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत डिवाइडर में बीच में कीचड़ भी भरा हुआ है, क्योंकि कई दिनों तक लगातार बारिश हुई थी जिसके कारण यहाँ पर हाईवे को काफ़ी नुकसान पहुँचा था। हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि किस प्रकार से जो डिवाइडर को नुकसान हुआ है और जो दोनों और साइड्स हैं रोड्स के, उनकी तरफ भी नुकसान हुआ था, तो उनका रिपेयरिंग का कार्य किया जा रहा था। ये देख सकते हैं आप, ये Khatik Ka Tibara पर पेट्रोल पंप है। हालांकि इसका कुछ हिस्सा इस हाईवे में आया हुआ है। कई बार दर्शक हमसे पूछते हैं कि इस पेट्रोल पंप को यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया है या नहीं किया गया है, तो आप सामने देख सकते हैं अभी तक इसको शिफ्ट नहीं किया गया। हालांकि ये सर्विस रोड में आ रहा है, तो हो सकता है कि कंपनी वाले कब इसका नंबर लेते हैं, इसको हटाते हैं या नहीं हटाते हैं। कई बार दर्शक हमसे डिमांड करते हैं कि आप हाईवे के आसपास के दृश्यों को भी दिखाया करें, तो यहाँ पर हम आपको बता दें, Bandikui क्षेत्र में जो बाजरे की फसल है वो लगभग ढाई तीन फीट हो, की हो चुकी है और कई दिनों से यहाँ पर लगातार बारिश हो रही थी, लेकिन पिछले दो तीन दिन से बारिश थम चुकी है और जो हाईवे का वर्क है वो यहाँ पर अब निरंतर रूप से जारी है। हालांकि जहाँ ज़्यादा चिकनी मिट्टी थी वहाँ पर अभी मिट्टी भराव का कार्य नहीं किया गया है, क्योंकि जो वाहन होते हैं, मशीन होती हैं, उनको फिसलने का डर बना रहता है, इसलिए वहाँ पर भी मिट्टी भराव का कार्य नहीं किया जा रहा है। लेकिन जहाँ जहाँ कंक्रीट का कार्य है वहाँ पर किया जा रहा है। हम आपको Khatik Ka Tibara का जो ओवरब्रिज है उसको फ्रंट से दिखाने की कोशिश करेंगे। हालांकि इस ओवरब्रिज के नीचे वर्षा के दिनों में काफ़ी मिट्टी बह करके आ, आ गई थी और वाहन चालकों को काफ़ी परेशानी हुई थी, लेकिन बाद में जो ग्रेडर मशीन है उसके द्वारा रास्ते को साफ़ किया गया, क्योंकि लगभग दो तीन इंच यहाँ पर जो मिट्टी है, गारा है, वो यहाँ पर भर गया था और वाहन फिसलने का डर लगातार बने लगातार बना रहता था। हम आपको बता दें कि Khatik Ka Tibara से दिल्ली की ओर चलते हैं तो वहाँ पर पलासा नदी में एक पुल आता है नदी का, वहाँ पर अब गर्डर लॉन्चिंग हो चुकी है, लेकिन संभवतया उस नदी में कुछ पानी आ गया था जिसकी वजह से जो वर्क है वो थोड़ा रोक दिया गया है, लेकिन जो रूफ का कार्य है वो कुछ दिनों में शुरू हो जाएगा। अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो हम उम्मीद करते हैं कि दिसंबर 2021 से दौसा से दिल्ली तक का जो एक्सप्रेसवे है उसको जनता के लिए समर्पित किया जाना संभावित हो सकता है। लेकिन यदि बारिश की वजह से वर्क लेट होता है तो फिर इसको टाइम लग सकता है।
और इधर को अगर मुंबई की ओर बात करें तो जो सावा नदी है वहाँ पर पहले गर्डर लॉन्चिंग हो चुकी थी और एक तरफ की जो रोड है जिसका जो पुल है वो बन कर के तैयार हो चुका था और मुंबई की ओर का जो पुल था उस पर रूफ का कार्य चल रहा था, लेकिन बारिश की वजह से वहाँ पर भी जो कार्य है वो बाधित हुआ है। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे द्वारा चुने गए कमेंट्स की। हम लगातार आपके कमेंट्स को हमारे चैनल पर प्रकाशित करते रहते हैं। तो पहला कमेंट हमने चुना है हरियाणा बैंगल्स एंड मैन्युफैक्चरर्स का। ये लिखते हैं नाइस वीडियो, तो हम इनका भी अपने चैनल पर हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं। अगला कमेंट जो हमने चुना है वो है गोपाल शर्मा जी का। ये लिखते हैं आप Jaipur to Delhi Mumbai express way के की जानकारी दें। जी बिल्कुल, वैसे हमने Bandikui टू जयपुर जो नया सिक्स लेन हाईवे बनेगा उसके बारे में कई वीडियोज़ बना रखे हैं और जैसे कोई नई अपडेट मिलती है हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाते हैं। अगला कमेंट जो हमने चुना है वो है सुरेश मीना जी का, ही लिखते हैं सुपर, तो हम इनका भी अपने चैनल पर हार्दिक आभार व्यक्त करते हैं। आप जब भी कमेंट करें तो अपने प्लेस का मेंशन भी वहाँ पर कर सकते हैं, जिससे कि हम हम ये महसूस कर सकें कि हमारा चैनल कहाँ कहाँ पर देखा जा रहा है। आपको हमारा ये वीडियो कैसे लगा आप हमको कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि आपके कोई सुझाव हों तो आप हमको कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। और हाँ, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोज़ की जो नोटिफिकेशन है वो रेगुलर मिलती रहे और आप हमारे वीडियोज़ को रेगुलर देखते रहें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।